हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आपकी JKSSB CLASS IV की प्रिपरेशन काफ़ी अच्छे से हो रही होगी। उसी के रिगार्डिंग आज हम लोग बात करेंगे कि जो आप लोग अर्ली बोर्ड के मॉक टेस्ट हम लोगों ने आपको सजेस्ट करे थे, उनमें अगर आपके नंबर कम आ रहे हैं, आपके मार्क्स कम आ रहे हैं, तो आपको क्या करना चाहिए। वो सारी बातें करने से पहले मैं आपको मॉक 3 जो आपका था उसका Analysis दूंगा कि कौन सा सेक्शन टफ था, कौन सा सेक्शन थोड़ा मॉडरेट था, इजी तो कोई भी सेक्शन इसमें नहीं था। सबसे पहले एक बात आप लोग समझ लीजिए कि ये जो आपका एग्जाम होने वाला है, इसका जो लेवल है अर्ली बोर्ड के मॉक टेस्ट से काफ़ी कम होने वाला है। ठीक है, आप लोगों ने बिल्कुल भी घबराना नहीं है। मैं आपको आज गारंटी देके कह रहा हूँ कि अगर आप मॉक टेस्ट में 40 तक के नंबर ला रहे हो ना, तो आराम से आप पेपर में 75 तक आराम से पहुंच जाओगे। ठीक है, तो घबराना नहीं है, इससे ज़्यादा भी आप लोग जा सकते हैं। सो स्टार्ट करने से पहले अगर चैनल पे आप लोग पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आने वाली जितनी भी JKSSB के एग्जाम्स होने वाले हैं उसकी free of cost preparation YouTube पे आपको हमारे चैनल पे करवाई जाएगी। सो स्टार्ट करते हैं, फिर पहले मॉक का Analysis देख लेते हैं। चार सेक्शन इसमें थे आपके, मैथ्स 20 का, रीजनिंग 20, इंग्लिश 20 एंड जीके 40। सो यही आपका पैटर्न एग्जाम में रहने वाला है। मैथ्स की यहाँ तक बात करें, सेक्शन वाइज सबकी बात करेंगे। मैथ्स सेक्शन जो था आपका, ये काफ़ी लेवल इसका टफ बना दिया गया था इसमें, मैं इसको टफ में गिनूंगा। ठीक है, डिफिकल्ट इसका लेवल था। अगर इस पर्टिकुलर सेट में आप लोग 10 क्वेश्चन भी राइट करने में कामयाब हुए हैं तो आप लोगों की प्रेपरेशन काफ़ी अच्छी है, आप लोगों के कॉन्सेप्ट काफ़ी अच्छे हैं, मैं ऐसा बोलूँगा। ठीक है, तो 10 प्लस जिन भी बच्चों का स्कोर है वो बिल्कुल सेफ है, उनका आराम से वो सिलेक्शन लिस्ट में होंगे। ठीक है, बात करेंगे रीजनिंग की। रीजनिंग में 20 क्वेश्चन थे। रीजनिंग में कुछ क्वेश्चन का लेवल थोड़ा सा उन्होंने इजी रखा था, बाकी सभी का क्वेश्चंस का लेवल डिफिकल्ट ही था। ठीक है, इसमें अगर आप लोग 12 तक के नंबर लाने में कामयाब हुए हैं तो आप लोगों की प्रेपरेशन काफ़ी अच्छी मानी जाएगी। सिमिलरली इंग्लिश में कॉन्सेप्ट काफ़ी अच्छे हैं और इंग्लिश को कैसे इंप्रूव करते हैं मैंने पहले भी आपको बता दिया था, अभी इसके बाद भी बताऊंगा। बट इस पर्टिकुलर सेट में अगर आपने 11 प्लस नंबर लाए हैं तो आप लोगों की प्रेपरेशन काफ़ी अच्छी है, इंग्लिश में आप काफ़ी बेहतरीन स्कोर करके आने वाले हैं। ठीक है, जीके की बात करें, अच्छा था, लेवल वाज मॉडरेट, ना ज़्यादा टफ ना ज़्यादा ईजी, बट इसमें करंट अफेयर्स का पोर्शन कहीं ना कहीं थोड़ा ज़्यादा दे दिया गया था। तो आप लोगों ने अगर इसमें 22 प्लस तक का स्कोर करा है तो आप लोगों का स्कोर काफ़ी अच्छा माना जाएगा। कहने का मतलब यह है कि अगर इस पूरे टेस्ट में आप लोग 48 से 52 तक के नंबर भी ले आ रहे हैं तो आप लोगों की सिलेक्शन पक्की है, क्योंकि यहाँ से लेवल जो है काफ़ी इजी आएगा। यहाँ से जो बच्चा मैथ्स में 10 ला रहा होगा, पेपर में आराम से वो 18 लाएगा। रीजनिंग में 12 ला रहा होगा, वहाँ 18 आराम से लाएगा। इंग्लिश में 11 ला रहा होगा, ज़्यादा भी गलती कर देगा तो 16 प्लस वो जाएगा ही जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से आपका स्कोर काफ़ी वहां पे ज़्यादा आने वाला है as compare to mock test.
हम कोशिश करेंगे ऑलिव बोर्ड से रिक्वेस्ट करने की कि वो एक ऐसे लेवल, दो लास्ट के जो दो पेपर हैं उनको अपडेट करके लेवल थोड़ा सा उसका एग्जैक्ट पेपर लेवल पे लाया जाए। अगर आप लोग ऐसा चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, यस सर हमें इस तरह से चाहिए, तो फिर हम लोग उनसे रिक्वेस्ट करके लेवल एग्जाम का जिस तरह का एग्जाम आना है उससे थोड़ा सा लेवल ऊपर रखवाएंगे, मतलब मॉडरेट लेवल का पेपर सेट करवाएंगे। सो अब हम लोग बात करेंगे कि अगर मॉक टेस्ट में बार बार मॉक टेस्ट देने पे नंबर कम आ रहे हैं तो अब क्या करें। देखो स्टूडेंट्स, मॉक टेस्ट देने का सबसे पहला मतलब होता क्या है वो आप लोग समझ लीजिए। सबसे पहले अपने आप को आप लोग करते हैं उससे एनालाइज। एनालाइज का मतलब होता है कि आपकी प्रिपरेशन कैसी जा रही है, आपको और ज़रूरत है तैयारी करने की या फिर बाकी जो आपके कॉन्सेप्ट हैं उन्हीं को रिवाइज करने का टाइम है। ठीक है, तो एनालाइज में हम लोग ये देखते हैं। सेकंड हम लोग देखते हैं कि हम कहाँ, हमारा स्टैंडर्ड इस टाइम क्या है, हम कहाँ लाई कर रहे हैं, जितने बच्चे तैयारी कर रहे हैं, क्या मैं कंपटीशन में हूँ, क्या मैं नहीं हूँ। और सबसे इंपॉर्टेंट ये दोनों फैक्ट आप लोग बड़े आराम से देखते हो, मेरे कितने नंबर आए, मेरा कितना रैंक आया, मेरा मैथ्स में कैसा था, मेरा रीजनिंग में कैसा था। बट जो मेन चीज़ होती है वो आप लोग मिस कर जाते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जिससे मॉक टेस्ट देने का फ़ायदा जिससे होता है उसको हम लोग कैसे करते हैं वो समझिए। मॉक टेस्ट आपने दे दिया, सबमिट कर दिया, टाइम ओवर हो गया, खत्म। अब उसके बाद आप लोगों ने क्या करना होता है, पूरा का पूरा जो आपका टेस्ट है हंड्रेड के हंड्रेड क्वेश्चंस उनको सब्जेक्ट वाइज सॉल्व करना होता है। ठीक है, कैसे करना होता है मैंने पहले बताया था, आज फिर बता रहा हूं, ध्यान से समझ लीजिए। चार आपके सेक्शंस हैं। पहला सेक्शन है मैथ्स, कुछ नहीं करना है, सारे के सारे बीस के बीस क्वेश्चन जो आपने पहले करे भी हैं उनको भी फिर से करना है, जो नहीं हुए हैं उनको दो बार सॉल्व करना है अपने हाथों से, कि ताकि वो जो कॉन्सेप्ट आपका छूट गया था वो कॉन्सेप्ट आपका रिवाइज हो जाए। अगर कुछ न्यू नई चीज आपको देखने को मिले, वहां पे नया कॉन्सेप्ट कोई देखने को मिले, तो उसको आप लोगों ने अपनी नोटबुक पे क्या करना होता है, नोट करना होता है। फर्स्ट मैथ्स का ये आप लोगों ने तरीका लगाना है। सिमिलरली रीजनिंग में भी सेम करना होता है आपने। ठीक है, <clears throat> मान लो रीजनिंग में आपका डायरेक्शन सेंस का जो क्वेश्चन है वो गलत हो गया, कहा किसका क्वेश्चन गलत हो गया, डायरेक्शन सेंस का। कोई भी टॉपिक का गलत हो सकता है। आप लोगों ने उस टॉपिक में, उस क्वेश्चन में आपने क्या गलती करी वो आप लोगों ने चेक करनी है, उसको करेक्ट करना है। पहले उसको क्या करना है, करेक्ट, और उसके बाद उसी वैरायटी के दो चार क्वेश्चन अपनी बुक में से जो भी आपके पास मटेरियल है वहां से आपने सॉल्व करने हैं, ताकि वो गलती दोबारा एग्जाम में ना हो। अब बात करेंगे इंग्लिश की। <clears throat> English में क्या होता है, आप लोगों ने टेस्ट दिया, आप लोगों के दस क्वेश्चन ठीक हो गए, दस क्वेश्चन आपके गलत हो गए। अब जो क्वेश्चन ठीक हुए हैं उनको रिवाइज करना है, और जो गलत हुए हैं उनको आप लोगों ने उनके कॉन्सेप्ट नोटबुक पे नोट करने हैं। और हर वीकली बेसिस पे, अब तो एग्जाम नज़दीक है तो डेली बेसिस पे आप लोगों ने उनको क्या करना है, रिवाइज करना होता है जो आपने गलतियां करी हुई है। फिर जाके मॉक टेस्ट देने का फायदा होता है। ऐसे क्या फायदा, जो आपको आता था आपने कर दिया, जो नहीं आता था वो आपने फिर छोड़ दिया।
ऐसा नहीं करना है, जो हमें नहीं आता है उसको लेके चलना ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। स्टूडेंट्स विश्वास करके देख लीजिए, जिस दिन जेके बैंक का रिजल्ट आएगा ना, हम लोगों ने जेके बैंक की इस तरह से प्रिपरेशन कराई थी, तो आप लोग खुद फील करेंगे कि क्या डिफरेंस होता है जब आप एक प्लान के साथ, स्टडी प्लान के साथ आप लोग तैयारी करते हैं, प्लान के साथ आप लोग टेस्ट देते हैं, ठीक है। इसमें टोटल 10 टेस्ट है, ये आपका थर्ड टेस्ट था। अगले वाले टेस्ट सारे बच्चे कंप्लीट कर लेंगे एग्जाम होने से पहले, अपने अपनी डेट के हिसाब से सारे बच्चे उसको एडजस्ट कर लेंगे, ठीक है। अब आप डेली बेसिस पे भी मॉक टेस्ट दे सकते हैं। इंग्लिश का मैंने बता दिया, आप लोगों ने नोट करना होता है जो नया कॉन्सेप्ट हो और जो गलत हुआ हो, क्यों गलत हुआ उसको चेक करना है, करेक्ट करना है, देन उसको रिवाइज करना है। सिमिलरली बात करेंगे जनरल नॉलेज की। General knowledge is always and all about your revisions, ठीक है। अगर आपका क्वेश्चन ठीक हुआ है तब भी आपने उसको नोट करके लिखना है, अगर गलत हुआ है तो उसको आपने दो बार पढ़ना है, एक बार लिखना है, ठीक है। तो इस तरह से अगर आप लोग मॉक टेस्ट, 2 से 3 मॉक टेस्ट आप लोग करके देख लीजिए, <clears throat> अगर आपको फायदा नहीं होगा तो आप मेरे से पूछ सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये अपनाई हुई स्ट्रेटजी है, हमने खुद यही इस तरह से चीज़ें करी है, दैट्स वाई आज हम, हमारी सिलेक्शन हुई है, ठीक है। तो हम चाहते हैं कि ये जो स्ट्रेटजी है हम आप सभी बच्चों के साथ, जो बच्चे ऑनलाइन कोचिंग अफोर्ड नहीं कर सकते, उन बच्चों की अगर हम लोग दिल से हेल्प कर रहे हैं तो हम चाहते हैं कि ये जो लास्ट वाला फेज है इसमें हम लोग आपके साथ बने रहें। और किसी तरह की अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, जरूर आपको उस चीज़ का सोल्यूशन दे दिया जाएगा। सो, इस वीडियो में मॉक 3 का एनालिसिस मैंने आपको दे दिया, कम नंबर आ रहे हैं उसका सोल्यूशन बता दिया, रिवाइज करें उसको, बार बार सॉल्व करें, ठीक है। जीके और इंग्लिश स्पेशली इस रिवीजन के ऊपर हैं, दोनों सेक्शन अच्छे से रिवाइज कर लेना, ठीक है। वैकेंसीज अच्छी खासी हैं, 8500 प्लस वैकेंसीज है। हम चाहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जो हमसे कनेक्टेड हैं, जो हमारी स्ट्रेटजी के हिसाब से पढ़ रहे हैं, वो ज़्यादा से ज़्यादा सेलेक्ट हों, ठीक है। So thank you so much guys, God bless you all, work hard. आज मैं उसको डालना भूल गया बट मैं लिख देता हूँ विद स्मार्ट, ये आप लोगों ने खुद कोड कंप्लीट करना है, यहाँ क्या आएगा, ठीक है। Thank you so much guys, God bless you all. करते रहिए मेहनत, जरूर एक दिन आपकी जॉब लग जाएगी। Thank you.